नमस्कार दोस्तों, Central Bank of India में नौकरी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी किया गया है। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 30 अक्टूबर 2019 से शुरू हो रहे हैं और इसके लिए आप 21 नवंबर 2019 तक ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। जो इसके एडमिट कार्ड हैं टेस्ट देने के लिए वो आप 11 दिसंबर 2019 से डाउनलोड कर पाएंगे और जो एग्ज़ाम है इसका ऑनलाइन होगा वो 21 दिसंबर 2019 को होगा। 21 दिसंबर 2019 को आप इसके लिए एग्ज़ाम दे पाएंगे। ठीक है, अब इसमें आप देखेंगे कि यहाँ पर जो आपको सैलरी है इस जॉब पर वो कम से कम यहाँ पर पैंतीस हज़ार प्लस यहाँ पर आपको सैलरी मिलेगी। ठीक, वैकेंसीज यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जैसे कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का यहाँ पर आपका वैकेंसी है, 26 पद हैं। इसी प्रकार से सिक्योरिटी ऑफिसर, ठीक है, हर तरह की यहाँ पर वैकेंसी है, रिस्क मैनेजर की है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर सभी वैकेंसीज आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, हर पद की अलग अलग वैकेंसीज हैं। ठीक, इन्हें उन्हीं वैकेंसियों को यहाँ पर कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है कि इस कैटेगरी की इतनी वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है। ठीक, ये वैकेंसी की डिटेल आप PDF फाइल में डिटेल से देखिएगा, क्योंकि मैं इसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर इस वैकेंसी में जो आवेदन आप करेंगे तो जैसे कि कुछ जो रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी होते हैं उनको यहाँ पर छूट भी मिलेगी। ठीक है, हर तरह की। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आयु सीमा और क्वालिफिकेशन हर वैकेंसी हर पद के लिए दिया हुआ है, जो कि 30/9/2019 तक आपका कंप्लीट होना अनिवार्य यहाँ पर मांगा गया है। ठीक है, तो जैसे कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए आप आवेदन करते हैं तो 21 से 28 वर्ष आयु होनी चाहिए, 4 साल का engineering degree, computer science, computer application, information technology, electronics, ठीक है, इसमें अगर आपके पास है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। ऐसे बहुत सारी हैं, आपकी क्वालिफिकेशन चेक कर पाएंगे। अलग अलग पद की अलग अलग क्वालिफिकेशन, अलग अलग आयु सीमा। मान लीजिए सिक्योरिटी ऑफिसर थर्ड के लिए आप आवेदन करते हैं तो 26 से 25 वर्ष आपकी आयु, ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए किसी भी रजिस्टर्ड यूनिवर्सिटी से, आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो ऐसे ही आपको सभी पद के लिए आयु और क्वालिफिकेशन यहाँ पर आप चेक कर पाएंगे, जिस भी पद के लिए आप आवेदन करना चाहें। बैचलर डिग्री यानी ग्रेजुएशन पास तक के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा में रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थियों को छूट भी यहाँ पर दी जाएगी। ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं, मैंने जैसे कि बताया आयु सीमा में रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी, तो जैसे S C S T candidate हैं तो 5 वर्ष, ओबीसी कैंडिडेट को 3 वर्ष तक की यहाँ पर छूट मिलेगी, लेकिन इसके लिए आपके पास सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है।
अब यहाँ पर अलग अलग जो पोस्ट हैं उसके अनुसार यहाँ पे स्केल भी आपको दिया गया है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं किसी में तीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये है एम एम स्केल सेकंड में आपको बत्तीस हज़ार आठ सौ पचास है, स्केल थर्ड में अड़तालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये है, स्केल फोर्थ में पचपन हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये तक यहाँ पर सैलरी आपको मिलेगी। ठीक है, इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो ऑनलाइन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट और साथ ही साथ एक पर्सनल इंटरव्यू भी होगा, उसके आधार पर सिलेक्शन यहाँ पर होगा। ये आपके जो टेस्ट है उसमें ये चीज़ें आपको पूछी जाएंगी। कुल प्रश्न होंगे सौ और एक प्रश्न एक नंबर का, यानी कि सौ अंक यहाँ पर मिलेंगे। साठ मिनट का आपको यहाँ पर समय दिया जाएगा, ऑनलाइन एग्जाम यहाँ पर होगा। ठीक है, तो ये आप यहाँ पर डिटेल से देख पा रहे हैं। इस प्रकार से आपको एग्जाम की तैयारी करनी है जो कि सिलेबस यहाँ पर दिया हुआ है। उसके बाद जो अभ्यर्थी इसमें आवेदन करेंगे उन सभी को, जैसे कि शेड्यूल कास्ट है यानी कि S T S T, application fees यहाँ पर नहीं देनी है, केवल चार्ज देना है पचास रुपये का बस। और जितने भी कैटेगरी के अभ्यर्थी बचे, चाहे वो जनरल हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, कोई भी हो, सभी को पाँच सौ प्लस पचास मिलाकर पाँच सौ पचास रुपये की फ़ीस यहाँ पर देनी पड़ेगी। यह फीस आप net banking, debit card, credit card, UPI, offline चालान किसी भी माध्यम से आप जमा कर पाएंगे उसी वेबसाइट से जहां से आप आवेदन करेंगे। ठीक है, ये डिटेल हो गई आपकी। आवेदन करने हैं आपको 30 अक्टूबर से 21 नवंबर 2019 के बीच में आपको ऑनलाइन आवेदन कंप्लीट कर लेना है और फीस भी आपको इसी डेट के बीच में जमा करनी है। ठीक है, आवेदन आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से आपको करना है। वहां पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि click here to apply online application लिखा होगा, वहां पर आपको क्लिक करना रहेगा, वहीं से आपको आवेदन करने हैं। लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा जैसे ही लिंक यहाँ पर स्टार्ट होते हैं। तो इस भर्ती में आवेदन करने के लिए जो भी एक बेसिक इन्फॉर्मेशन चाहिए वो मेरे द्वारा सभी अभ्यर्थियों को डिटेल से बता दी गई। मुझे उम्मीद है कि सभी को ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। कोई चीज़ नहीं समझ में आई तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपको रिप्लाई दिया जाएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा, अपने साथियों के साथ भी शेयर कर लीजिएगा। और आगे भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सभी साथियों को जय हिंद।